नमस्कार दोस्तों, आज हम पढ़ेंगे आपका यानी कि कक्षा आठ का चैप्टर थर्ड, जिसका नाम है कृषि। ये आपके भूगोल का चैप्टर थर्ड है, नए सिलेबस 2023-24 के अनुसार। दोस्तों कृषि क्या है ये तो आप जानते होंगे, लेकिन पूरा आपकी किताब के अनुसार हम पढ़ेंगे डिटेल से, वो भी रियल इमेजेस के माध्यम से, वीडियोज़ के माध्यम से, तो एक एक टॉपिक आपको समझ में आएगा। सबसे पहले हम जानते हैं कृषि क्या है, लेकिन उससे पहले जो कृषि आपके एक लाइन लिखी हुई है कि कृषि प्राथमिक क्षेत्र की क्रिया है, तो हम जान लेते हैं कि आखिर ये प्राथमिक क्षेत्र होता क्या है। तो देखो दोस्तों, पौधे से लेकर उत्पाद बनने तक, पौधा मतलब जैसे गन्ने का पौधा हो गया, उत्पाद मतलब इस पौधे से, जैसे गन्ने के पौधे से शक्कर बनना, ये जो शक्कर बनी ना, ये शक्कर उत्पाद है। जैसे रुई से कपड़ा बनना, तो कपड़ा क्या है, उत्पाद है। तो पौधे से उत्पाद बनने तक तीन प्रकार की आर्थिक क्रियाएं होती हैं। कितने प्रकार की? तीन प्रकार की क्रियाएं होती हैं, यानी कि तीन चरण होते हैं इसके। कहाँ से लेकर कहाँ तक? पौधे से लेकर और जो उत्पाद बना ना, जैसे शक्कर हो गई, कपड़ा हो गया, या जैसे सोयाबीन है ना, उसका तेल बन गया, तो ये तेल क्या हो गया, उत्पाद हो गया। यहाँ तक तीन चरण होते हैं, तीन प्रकार की यहाँ तक क्रियाएं होती हैं। आखिर कौन कौन सी होती हैं, देखो यहाँ पर पहली होती है प्राथमिक क्षेत्र। पहली जो क्रियाएं होती हैं उनको बोलते हैं प्राथमिक क्षेत्र। इसमें क्या होता है, पौधे का जन्म होता है, यानी कि इसमें पौधा आता है या कोई भी जो प्रोडक्ट बनाना उसकी जो स्टार्टिंग होती है, यानी कि उसकी पैदावार जो होती है उसको बोलते हैं प्राथमिक क्षेत्र। और इसमें अपना कृषि क्षेत्र आता है, ठीक है। दूसरा आता है यहाँ से कृषि क्षेत्र से जो प्रोडक्ट, मतलब यहाँ से जो भी माल मिला उसको ले जाएंगे फैक्ट्रियों में या कारखानों में या जहाँ पर भी उनको ले जाएंगे। जैसे शुगर, जैसे गन्ना ही मान लेते हैं, गन्ने को कहाँ पर ले जाएंगे शक्कर वगैरह बनाने के लिए, शुगर मिल में। तो ये जो शुगर मिल हुई, फैक्ट्रियाँ हुई, कारखाने हुए, ये आते हैं दूसरे क्षेत्र में। ये क्या काम करते हैं, दूसरे क्षेत्र में जो पहले क्षेत्र से कच्चा माल मिलता है ना, उसको ये एक प्रोडक्ट के रूप में तैयार करते हैं। किसके रूप में? प्रोडक्ट के रूप में, जिसको हम कहते हैं उत्पाद के रूप में। जैसे पहले क्षेत्र से गन्ना मिला, उसको ये जो दूसरा क्षेत्र है वो बद, वो बदलेगा प्रोडक्ट में। जैसे मान लो उसको शक्कर बनाएगा। पहले क्षेत्र से सोयाबीन मिला तो दूसरा क्षेत्र उसको तेल में बदलेगा। पहले क्षेत्र से जैसे रुई मिली तो दूसरा क्षेत्र उसको उसका कपड़ा बनाएगा। समझ गए? तो पहला क्षेत्र क्या है और दूसरा क्षेत्र क्या है। पहले क्षेत्र में तो पैदा किए जाते हैं कोई भी वस्तुएं हो गए, मतलब किसी भी प्रकार का जो भी कच्चा माल है ना वो पैदा किया जाता है। और दूसरे क्षेत्र में उस कच्चे माल से प्रोडक्ट बनाया जाता है जिसका हम यूज़ करते हैं। अब आखिर ये तीसरा क्षेत्र क्या करता है फिर, तो जो तीसरा क्षेत्र है ये पहले और दूसरे इन दोनों क्षेत्रों की मदद करता है। जैसे इसमें आता है बैंक। अब जैसे मान लो किसानों को पैसे की ज़रूरत हुई, किसान किसमें आते हैं, पहले क्षेत्र में, तो किसानों को पैसे की ज़रूरत हुई तो आपको पता है ऋण वगैरह लेते हैं, यानी कि लोन वगैरह लेते हैं ना, किससे लेते हैं वो, बैंक से। तो यानी कि इस बैंक ने पहले क्षेत्र की मदद की कि नहीं की, बिल्कुल की है। तो जो बैंक वगैरह हैं ये तीसरे क्षेत्र में आते हैं जो पहले और दूसरे क्षेत्र की मदद करते हैं। जैसे मान लो कोई बिजनेस मैन है या कोई बिजनेस करना चाहता है, फैक्ट्री लगाना चाहता है, तो उसके लिए भी पैसे की ज़रूरत होगी, तो वो भी बैंक से लोन ले सकता है, तो बैंक ने इसकी भी मदद की। उसी के अलावा इसमें आता है संचार के साधन, जैसे भाई किसान जो हैं कुछ भी पैदा करेंगे तो उनको फैक्ट्रियों तक कहीं में लाएंगे, ट्रैक्टर ट्रॉली में लाएंगे या ट्रकों में लाएंगे, किसी में तो लाएंगे ना। तो ये जो ट्रैक्टर ट्रॉली हो गई ये संचार के साधन हो गए एक तरीके से, या फिर मोबाइल वगैरह, इंटरनेट वगैरह, इनकी सहायता से वो जो भी फसल है उनके बारे में अच्छी अच्छी जानकारियाँ प्राप्त कर सकता है, या कॉलिंग के माध्यम से फैक्ट्रियों तक वो अपनी बात पहुंचा सकता है, पहुंचाएगा ना। तो यानी कि इन दोनों क्षेत्रों की ये जो भी चीज़ें मैंने बताई वो मदद कर रही है। तो संचार के साधन, हमारे जो भी वाहन वगैरह हैं वो, और क्या बात बात करें आगे, जैसे हमारे जो भी बैंक वगैरह हैं ये सभी तीसरे क्षेत्र में आते हैं, ठीक है। तो अब इस लिए आपके कहा गया है कि जो खेती है ना वो प्राथमिक क्षेत्र की क्रिया है, क्योंकि प्राथमिक क्षेत्र में कौन-कौन सी क्रियाएं आती है, जो पैदावार करने मतलब जो कुछ पैदा करने वाली जो क्रियाएं होती हैं ना वो प्राथमिक क्षेत्र में आती है, ठीक है। अब हम आगे बढ़ते हैं और खेती को जान लेते हैं। आई थिंक तीनों क्षेत्र आपको समझ में आ गए होंगे। सबसे पहले आपके आपसे एक क्वेश्चन पूछा जाता है कि कृषि क्या है। वैसे तो आप नॉर्मल भाषा में तो जानते होंगे कि खेती क्या है, कि भाई जिसमें हम फसलें उगाते हैं वही तो खेती है, लेकिन आखिर अब आप इसको लिखोगे कैसे उसको जानो। देखो दोस्तों, यहाँ पर क्या लिखोगे कि कृषि एक प्राथमिक क्रिया है, जैसा कि हमने अभी जाना, जिसमें फल, फूल, सब्जियां, अनाज ये सभी तो उगते ही हैं, इन सभी को तो हम उगाते ही है। उसी के साथ ही पशुपालन भी खेती में ही आता है, खेती की परिभाषा में ही लिखना है पशुपालन भी, ठीक है। तो खेती की परिभाषा क्या लिखोगे कि कृषि प्राथमिक क्रिया है जिसमें फल, फूल, सब्जियां, अनाज आदि उगाते हैं तथा पशुपालन किया जाता है, इसी को क्या बोलते हैं, खेती बोलते हैं। अब इसमें बात कर लेते हैं कि आखिर कितनी कितने जो लोग हैं वो खेती करते हैं। तो देखो, पूरे अगर संसार की हम बात करें ना तो पूरे संसार में यानी कि पूरे विश्व में पचास प्रतिशत जनसंख्या खेती से जुड़ी हुई है। इसका मतलब ये हुआ कि आधे जो लोग हैं ना पूरे विश्व में वो खेती से जुड़े हुए हैं। तो ये फैक्ट आपको याद रखना है। अगर हम भारत की ही बात करें, सिर्फ भारत भारत की, तो यहाँ पर दो तिहाई जनसंख्या जुड़ी हुई है। दो किससे? खेती से। दो तिहाई जनसंख्या का मतलब क्या हुआ? दो तिहाई जनसंख्या का मतलब हुआ कि छियासठ परसेंट जो लोग हैं वो खेती से जुड़े हुए हैं। जैसे इसका मतलब और भी अगर हम डिटेल में जाएं तो ये होगा कि अगर हमारी जनसंख्या को, पूरे भारत की जनसंख्या को तीन ग्रुपों में बांट दिया जाए, यानी एक ग्रुप ये, एक ग्रुप ये, एक ग्रुप है, तो ये जो दो ग्रुप के लोग हैं इनको बोलते हैं छियासठ परसेंट। तो ये दो ग्रुपों के जो लोग हैं वो इतने जो लोग हैं वो खेती से जुड़े हुए हैं, सिर्फ एक भाग ही हमारा नहीं जुड़ा हुआ, ठीक है। और नॉर्मल भाषा में दो तिहाई याद रखना, ठीक है। तो ये कृषि के बारे में हो गया। अब हम आगे बढ़ें उससे पहले हमारे ऐप के बारे में जान लेते हैं, जिसको जिसके माध्यम से आपको स्टडी मटेरियल, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मिलेंगे। तो सबसे पहले यहाँ पर आप स्मार्ट जो नोट्स हैं वो प्राप्त कर सकते हो ऐप को इंस्टॉल करके। अगर आप हाथ से लिखे हुए नोट्स जिनको बोलते हैं हैंड रिटन नोट्स, ये भी चाहते हो तो ये मिल जाएंगे। टॉपर्स की कॉपियाँ मिल जाएगी जिससे आपको पता चले क्या कि टॉपर्स कैसे लिखते हैं। पुराने पेपर, इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस और क्वेश्चंस बैंक जो हैं आपको यहाँ पर मिल जाएंगे। मॉडल पेपर वगैरह भी मिलेंगे जब आपका एग्जाम आएगा। वीडियो लेक्चर मिल जाएगा, न्यू सिलेबस, क्वेश्चन आंसर आपकी किताब के, ये सभी मिल जाएंगे। अगर आपको इनके अलावा भी कोई डाउट होता है तो वहाँ पर चैट का ऑप्शन भी है, चैट कर देना, वहाँ पर आपको उसका आंसर दे दिया जाएगा। तो इस ऐप को ज़रूर इंस्टॉल करें, ठीक है। लिंक उसका डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, या फिर आप चाहो तो प्लेलिस्ट में जाकर जो अपने यूट्यूब चैनल का नाम है इसको भी जाकर वहां पर सर्च कर सकते हो, मिल जाएगा। अब दोस्तों जो खेती की बात कर रहे थे हम, आखिर खेती विश्व में कहाँ कहाँ पर कितनी कितनी होती है इस मैप के माध्यम से समझेंगे। जैसे सबसे पहले हम अपने प्यारे भारत की बात करते हैं, तो जो अपना भारत है वो यहाँ पर दे रखा है मैप में, देखो ये यहाँ पर है अपना भारत। अब देखो इसमें ये पूरा जो ग्रीन क्षेत्र है ना, ये खेती को दर्शाता है। तो इसमें देखो अपना पूरा भारत ही ग्रीन ही है, यानी कि भारत में बहुत ही ज़्यादा खेती की जाती है। अब हम दूसरे को देखते हैं, जैसे हम यहाँ पर आते हैं यूरोप, ये यूरोप है। अब यूरोप भी जो है लगभग पूरा ही ग्रीन है, तो यूरोप में भी बहुत ही ज़्यादा खेती की जाती है। वैसे तो आपको जो सीटियाँ इन काफ़ी दिखेंगी, लेकिन यहाँ पर भी अच्छी खासी खेती की जाती है। उसके बाद हम अफ्रीका की बात करें तो ये अफ्रीका महाद्वीप है। अफ्रीका में बहुत ही कम खेती की जाती है क्योंकि यहाँ पर रेगिस्तान ही रेगिस्तान है ज़्यादातर, तो तो इनमें फिर भी थोड़ी बहुत खेती कर लेते हैं। उसके बाद हम आ जाते हैं दक्षिण अमेरिका। ये यहाँ पर देखो दक्षिण अमेरिका में भी बहुत ही कम खेती होती है। यहाँ पर भी जो है क्योंकि बारिश बहुत ही ज़्यादा होती रहती है यहाँ पर, तो खेती के लिए उतनी उपयुक्त यहाँ की ज़मीन नहीं है। उसके बाद हम आते हैं उत्तरी अमेरिका महाद्वीप में। ये देखो यहाँ पर कनाडा और जो अमेरिका का भाग है उनमें खेती बहुत ही ज़्यादा की जाती है। तो ये तो यहाँ से आपके क्वेश्चन नहीं पूछेंगे, बस आपको थोड़ा बहुत समझ लेना है आ, कि किस तरीके से कहाँ कहाँ पर खेती होती है, ठीक है। ये देखो यहाँ पर ये ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप है, यहाँ पर भी थोड़ी बहुत खेती होती है। और इधर ये अपना पूर्वी एशिया आ गया, जिधर अपने कई सारे जो देश है छोटे मोटे, जैसे कोरिया वगैरह हो गए, जापान वगैरह हो गए, यहाँ पर भी थोड़ी बहुत थोड़ी बहुत खेती की जाती है, ठीक है। तो ये कुछ खेती का वितरण हो गया कि कहाँ पर कैसे कैसे खेती की जाती है। अब यहाँ पर एक और कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपसे पूछे जाते हैं कि जैसे एग्रीकल्चर, मतलब आपसे पूछा जाता है कि रेशम का उत्पादन क्या कहलाता है, तो आपको बताना है सेरीकल्चर, इस तरीके से। तो देखो यहाँ पर एक एक पॉइंट हम डिस्कस करते हैं। जैसे सबसे पहले आ रहा है एग्रीकल्चर, तो ये तो आप जानते होंगे कि खेती को हम क्या कहते हैं अंग्रेजी में, एग्रीकल्चर कहते हैं। तो इसको तो जानने की आई थिंक ज़रूरत नहीं है। आपसे पूछा जाए ना आपकी एग्रीकल्चर किसे कहते हैं, तो खेती को ही कहते हैं, है ना, कृषि को ही कहते हैं। अब आपसे इंपॉर्टेंट यहाँ से है कि आपसे पूछा जाएगा कि रेशम उत्पादन क्या कहलाता है, क्या बोल रहा है ये, रेशम उत्पादन क्या कहलाता है, तो आपको बोलना है सेरीकल्चर। सेरीकल्चर किसे कहते हैं, रेशम का उत्पादन करने को सेरल सेरीकल्चर कहते हैं। आखिर रेशम का उत्पादन कैसे किया जाता है, जो कीड़े होते हैं ना उनसे उत्पादित होता है, उनसे निकलता है रेशम। तो ये जो पूरी प्रक्रिया होती है इसको सेरीकल्चर बोलते हैं, है ना। इससे जो किसान है वो एक्स्ट्रा इनकम कमा सकता है। उसके बाद एक आता है पीसी कल्चर, इसको ऐसे याद रख लेना, पिस की स्पेलिंग क्या होती है, F I S H. F I S H को क्या बोलते हैं, पिस, और पिस का मतलब क्या होता है, मछली। तो मछलियों का पालन क्या कहलाता है, पिसीकल्चर कहलाता है। उसके बाद है विटीकल्चर, अंगूरों की खेती क्या कहलाती है, विटीकल्चर कहलाती है। ये भी ध्यान रखें। आपसे पूछा जाता है बताओ अंगूरों की खेती क्या कहलाती है, तो आप क्या कहोगे, विटीकल्चर कहलाती है। चलिए आगे बढ़ते हैं। हॉर्टिकल्चर, जो सब्जियां, फूल, फल ये उगाते हैं ना हम, यानी कि बाग बगीचे वाले जो खेती है उसको बोलते हैं हॉर्टिकल्चर। क्या बोलते हैं? हॉर्टिकल्चर। जरूर याद रखें, बाग बगीचों वाली खेती क्या कहलाती है? हॉर्टिकल्चर। और अंगूरों की खेती विटीकल्चर, ये पूछा जाता है दोस्तों एग्जाम में। पिसीकल्चर मछलियों का पालन, सेरीकल्चर रेशम उत्पादन, और नॉर्मल जो अपनी खेती है उसको बोलते हैं एग्रीकल्चर। और ये आगे भी आपसे काम, आपके काम आएंगे, विज्ञान में भी आपके काम आएंगे, तो ज़रूर इनको ध्यान दें। आगे एक और इमेज आपकी किताब में दे रखी है, इससे क्वेश्चन तो पूछा जाता नहीं है, लेकिन थोड़ा बहुत जान लो। यहाँ पर कृषि तंत्र, कृषि तंत्र का मतलब होता है कि पूरी जो खेती, खेती की प्रक्रिया होती है ना, जैसे सबसे पहले जुताई करते हैं, फिर उसके बाद बुआई करेंगे, फिर पानी पिलाएंगे, फिर काटेंगे, इस तरीके से ये पूरी जो प्रक्रिया होती है इसी को बोलते हैं कृषि तंत्र, यानी कि कृषि का जाल मान लेते हैं। तो देखो यहाँ पर सबसे पहले वही जुताई हो गई, बुआई हो गई, छिड़काव यानी कि वही दवाइयाँ हैं छिड़केंगे, रसायनों का प्रयोग करेंगे, मतलब बीज डालेंगे, फिर खेतों जो मशीनरी है यानी कि ट्रैक्टर हो गई, कंपाइंडर हो गई, कई सारी और भी औजार हो गए, तो उनके माध्यम से फसलों को कटाई वगैरह जो भी है वो करेंगे। तो ये सभी क्या कहलाता है? ये सभी कृषि की कृषि तंत्र कहलाता है, ठीक है ना। और ये यहाँ पर कुछ और भी दे रखा है, जैसे कि भाई यहाँ पर मेहनत करनी होती है, मशीनरी का उपयोग करते हैं खेतों में, भंडारण किया जाता है इनका, रसायन, ये यहाँ से क्वेश्चन नहीं पूछेंगे, बस आपको थोड़ा बहुत जान लेना है जो कि हमने जान लिया। अब यहाँ से आता है अपना इंपॉर्टेंट चैप्टर, तो यहाँ से स्टार्ट होता है कृषि के प्रकार। और अगर इस चैप्टर से क्वेश्चन आते हैं तो एक तो ये आता है कि, कि कृषि किसे कहते हैं, जो कि हमने जान ही लिया, और दूसरा आता है कृषि के प्रकार, यानी कि कृषि कितने प्रकार की होती है, तो ये जरूर अच्छे से समझे आप। देखो दोस्तों, जो खेती होती है आपकी किताब के अनुसार वो दो प्रकार की होती हैं। कितने प्रकार की? दो प्रकार की। एक तो वो होती हैं जिसको बोलते हैं निर्वाह खेती। क्या बोलते हैं? ये जो पीले कलर में लिखा है निर्वाह खेती। निर्वाह खेती का मतलब है इसमें सिर्फ अपना जीवन यापन करने के लिए जो खेती की जाती है ना, मतलब इसमें पैसे कमाने की दृष्टि से नहीं, बल्कि सिर्फ अपने, देखो इसका नाम ही क्या है, निर्वाह कृषि, यानी कि इस जीवन का निर्वाह करने के लिए, यानी कि गुजारा चलाने के लिए। तो गुजारा चलाने के लिए जो खेती की जाती है उसको बोलते हैं निर्वाह खेती, यानी कि जो अपना परिवार होता है उनकी आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए। और ये बिल्कुल ही एक परिवार के जो सदस्य हैं ना वो मिलकर ही इस खेती को कर लेते हैं, है ना। इसमें कोई बड़ी बड़ी मशीनों की इनकी ज़्यादा ज़रूरत नहीं होती, ये सिर्फ परिवार का गुजारा चलाने के लिए की जाती है। अब ये दो प्रकार की होती हैं। जो निर्वाह खेती है ये कितने प्रकार की होती है? दो प्रकार की। पहली तो ये होती है गहन निर्वाह कृषि और दूसरी होती है आदिम निर्वाह कृषि। अब आखिर ये क्या होती है, देखो ध्यान से। पहली है गहन निर्वाह कृषि। गहन निर्वाह खेती का मतलब है इसमें जो भी हम आप आसपास खेती करते हो ना, अगर आप पहाड़ों से इलाके पहाड़ी इलाकों से हैं या मतलब दूसरे जो इलाके हैं ना उनसे नहीं होंगे, हम सभी नॉर्मली गाँव से ही हैं, तो हम जो खेती करते हैं ना वो गहन निर्वाह खेती में ही आती है। मतलब इसका मतलब क्या हुआ कि हम क्या करते हैं, हम छोटा सा अपना एक दो बीघा, पाँच बीघा, दस बीघा, बीस बीघा ये खेत होता है और इसमें क्या करते हैं हम साधारण तरीके से खेती करते हैं और उसका थोड़ा बहुत तो हम रख लेते हैं और उसको थोड़ा बहुत अगर हमारी रिक्वायरमेंट के बाद में हम बेच देते हैं, है ना। तो इसमें कुछ ज़्यादा आ, मतलब प्रॉफिट कमाने के लिए ये खेती नहीं की जाती है। हालांकि इसमें मजदूरी इनकी बहुत ही ज़्यादा ज़रूरत होती है, जो भी हमारे आसपास औजार होते हैं उनका हम प्रयोग करके इसको कर लेते हैं। तो जो हमारी नॉर्मल खेती है ना, वो गहन निर्वाह खेती के अंतर्गत आती है। जैसे चावल की फसल हमने आ, क्या बोलते हैं, चावल की फसल कर ली, गेहूँ कर ली, सोयाबीन, मक्का, जो भी है ये फसलें कर ली, तो ये सभी किस में आती हैं, गहन निर्वाह खेती में आती है। जो भी ये भी लगभग मान लो परिवार का पालन करने के लिए की जाती है। वैसे इस, ये किसके अंतर्गत है, निर्वाह खेती के अंतर्गत, यानी कि ये परिवार का गुजारा चलाने के लिए ही तो की जाती है। तो और हमारे हम जो खेती करते हैं वो भी लगभग वही, वही है, ज़्यादा कुछ तो उत्पादन होता ही नहीं है उसमें, तो वो भी गहन निर्वाह खेती में ही आती है। अब एक और इसका भाग है निर्वाह खेती का, और वो है आदिम निर्वाह खेती या आदिम निर्वाह कृषि। इसका मतलब है कि जो आदि जो लोग हैं, यानी कि जैसे पोले करते थे खेती, आ, वो वाली खेती आदिम निर्वाह खेती में आती है। और इसको भी दो भागों में बांटा गया है, एक तो ही स्थानांतरित कृषि और एक है चलवासी कृषि, जिसको आपने सुना भी होगा, झूम खेती का नाम सुना होगा आपने। किसका नाम सुना होगा, झूम खेती का नाम आपने सुना होगा। तो वो जो झूम खेती है ना, उसी को बोलते हैं स्थानांतरित कृषि। अब ये क्या है, हालांकि अभी हम यहाँ पर भी पढ़ेंगे। स्थानांतरित खेती का खेती का मतलब है जो खेती स्थानांतरित कर दी जाती है, मतलब जैसे आज यहाँ पर की एक दो साल निकले फिर दूसरी जगह करेंगे, तो ये खेती कौन सी होती है, स्थानांतरित कृषि। अब इसको डिटेल में देखते हैं। देखो स्थानांतरित खेती में क्या होता है, लोग क्या होते हैं, जैसे जंगलों, जो जंगलों में रहने वाले जो अपने आदिवासी लोग होते हैं ना, ज़्यादातर यही इस खेती को ज़्यादातर करते हैं। तो वो जो लोग होते हैं वो क्या करते हैं, वो सिंपल इधर मैदानों में तो रहते नहीं हैं, वो जंगलों में इनमें जाते हैं और वहाँ पर खेती करते हैं। तो कैसे करेंगे, जैसे जंगलों में गए तो वहाँ पर मैदान तो होते नहीं हैं, वहाँ पर तो पेड़ पौधे पेड़ पौधे लगे होते हैं, तो उनको उनको हटाने की ज़रूरत होती है। तो इसलिए क्या करते हैं वो सबसे पहले या तो पेड़ों को काट देंगे या फिर उनको जला देंगे। अब जैसे वो पेड़ वगैरह उन्होंने जला दिए, झाड़ वगैरह जो भी होंगे वो उनको जला देते हैं और एक मैदान बना लेते हैं। मैदान बनाने के बाद में अब वहाँ की थोड़ी बहुत सफाई वफाई करके और वहाँ पर खेती करेंगे। और खेती करने के बाद वो खेती करते रहे, एक दो साल की उन्होंने खेती, और फिर क्या होता है वहाँ की जो ज़मीन होती है वो ख़राब हो जाती है, क्योंकि वो जलाकर करते हैं ना, इसीलिए वहाँ की ज़मीन ख़राब हो गई तो अब वो आगे चले जाते हैं, फिर वहाँ पर पेड़ पौधे आ जाएंगे बाद में, फिर वो आगे जाएंगे तो वहाँ पर भी ऐसा करेंगे, वहाँ की ज़मीन को भी, वहाँ के जो पेड़ पौधे हैं उनको भी जलाएंगे। जलाने के बाद वहाँ की मिट्टी, वहाँ के जो मैदान है, मैदानी बाग बन जाएगा। मैदानी बाग बनने के बाद में खेती करेंगे, फिर वो वापस जो है दूसरी जगह जाएंगे। तो इस तरीके से ये खेती क्या हो रही है, स्थानांतरित हो रही है, बार बार एक जगह से दूसरी जगह जा रही हैं ये, इसीलिए इसको बोलते हैं स्थानांतरित कृषि। और ये भी अपना जीवन चलाने के लिए की जाती हैं, इसीलिए इसको भी निर्वाह खेती के अंतर्गत ही रखा है। दूसरी खेती आती है इसमें चलवाही सॉरी चलवासी पशुचारण। इसमें क्या होता है, आपने वैसे अगर अपने रेगिस्तान की तरफ से होंगे तो आपने देखा होगा ना, वो भेड़ों को लेकर कई सारे जो आदमी हैं जो उनको चराने वाले जो होते हैं वो एक जगह से दूसरी जगह जाते हैं, है ना। मतलब वही मौसम के हिसाब से, जैसे मान लो बारिश के दिनों में वो जहाँ पर भी अच्छे अच्छे झाड़ियाँ वगैरह होंगी, या जहाँ पर भी जैसे ऊँटों को लेकर ही वो चले जाते हैं, कहाँ पर, वहाँ पर जाते हैं जहाँ पर उनको सुविधा मिलती है, जहाँ पर उनके जो पशु हैं वो अच्छे से उनको भोजन मिल जाए और जो उनको चराने वाले हैं उनको भी थोड़ा बहुत मिल जाए। तो वो इस तरीके की जो खेती होती है वो चलवासी पशुचारण, ये मतलब ये चलवासी पशुचारण कहलाता है। अब ये जो है ना सहारा के जो अर्ध शुष्क शुष्क प्रदेश हैं उनमें होता है, और मध्य एशिया अपने जो राजस्थान, जम्मू कश्मीर, इनमें भी होता है। इसलिए मैं राजस्थान की बात कर रहा था अपने कि जो अपने पश्चिमी भाग है ना वहाँ पर होता है ना कि वो जो भी पशुपालक होते हैं वो अपने पशुओं को लेकर दूर दूर जाते रहते हैं। तो ये चलवासी पशुचारण होता है जो हमेशा मतलब चलते रहते हैं इधर उधर, जहाँ पर उनको झाड़ वगैरह मिल जाते हैं वहाँ पर वो रुक जाते हैं, फिर वहाँ के ख़त्म हो गए, फिर दूसरी जगह जाएंगे अपने पशुओं को चराएंगे, फिर वहाँ पर भी हो गए, फिर दूसरी जगह जाएंगे। तो ये जो वाला सिस्टम होता है ना ये चलवासी पशुचारण होता है, ठीक है। तो ये अपना हो जाता है निर्वाह कृषि, जो कि जीवन यापन करने के लिए किया जाता है। अब दूसरी टाइप की हमारी खेती आती है वाणिज्यिक कृषि। कौन सी आती है? वाणिज्यिक कृषि आती है। इसमें क्या होता है, अब इसमें अपना जीवन निर्वाह करने के लिए नहीं, वो तो छोटी मोटी खेती में ही हो गया, अब इसमें पैसे कमाने के लिए ये खेती की जाती है और इसको भी जो है तीन भागों में बांटा गया है, ठीक है ना। तो वैसे सबसे पहले वाणिज्यिक खेती आपने समझ ही ली भाई, ये पैसे कमाने की दृष्टि से की जाती है। इसमें जो फसल का उत्पादन है वो भी किया जाता है और पशुपालन भी किया जाता है, लेकिन ये बाज़ारों में बेचने के लिए, जैसे पशुपालन करेंगे तो वो भी व्यापार की दृष्टि से करेंगे, है ना। जैसे दूध हमने काफ़ी ज़्यादा जानवर पाले, उनका दूध निकाला और फिर बेच दिया। ये वाली जो खेती होती है, ये वाली जो कृषि आती है, ये आती है वाणिज्यिक खेती में। बड़े बड़े खेत स्थापित कर लिए और बड़े उनमें उनमें अच्छा खासा पैसा लगाया ताकि अच्छी से फसल हो जाए बहुत ही ज़्यादा, और फिर उनको बेचकर हम प्रॉफिट कमा लें। जैसे अपने सोयाबीन वगैरह हो गए, है ना, बहुत ही ज़्यादा कर लिया तेल के लिए, उसको बेचेंगे ना भाई, तो उसको बेचकर अच्छा प्रॉफिट कमा लेंगे। तो ये जो भी खेती आती है ये वाणिज्यिक खेती में आती है। इनको तीन भागों में बांटा जाता है। पहला भाग देखो यहाँ पर इमेज, वाणिज्यिक अनाज कृषि, दूसरा है मिश्रित कृषि और तीसरा है रोपण कृषि। आखिर ये क्या होते हैं, वाणि पहले देखो वाणिज्यिक अनाज कृषि, इसमें क्या होता है, वाणिज्यिक अनाज कृषि में आ, जो मतलब हम आ, इसमें क्या होता है, जैसे एक बहुत ही बड़ा, ये देखो यहाँ पर ये फील्ड दिख रहा है ना, फील्ड का मतलब खेत दिख रहा है ना, इसमें क्या होता है छोटे मोटे खेत नहीं होते, इसमें बहुत ही बड़े बड़े खेत होते हैं और उनमें जो है एक फसल हमने उगा दी, जैसे चावल ही उगा दी हमने बहुत बड़े क्षेत्र में, है ना। तो उसको अब होता वो घर के पेट पालने के लिए थोड़े ना हमने उगाए, वो तो उनको तो हम प्रॉफिट कमाने के लिए उनको उगाए हैं चावल को, है ना। बड़े खेत में तो छोटे जो खेत होते हैं उनको तो हम पेट पालने के लिए उगा लेते हैं, लेकिन जो बड़े खेत होते हैं उनमें तो हम प्रॉफिट कमाने के लिए उगाते हैं। तो ये जो बड़े बड़े खेतों में ये इस तरीके की जो फसलें की जाती हैं उन्हीं को बोलते हैं वाणिज्यिक अनाज कृषि। मतलब जिन खेतों से अनाज उत्पादित किया जाता है पैसे कमाने के लिए, वो बोलती हैं वाणिज्यिक अनाज कृषि। और ये जो आ, काम है ये उत्तरी अमेरिका, यूरोप, एशिया के शीतोष्ण घास के मैदानों में इनमें बहुत ही ज़्यादा की जाती है, है ना। बाकी अपनी तरफ तो ये छोटे मोटे हम जीवन निर्वाह के लिए ही करते हैं, ज़्यादा हमें इनसे प्रॉफिट नहीं मिलता। दूसरी टाइप की खेती आती है, दूसरी इमेज में देखो मिश्रित कृषि। ये देखो भाई साहब, ये देखो भाई ले, मतलब अपने मित्र, देखो ये मज़े ले रहे हैं।
तो ये वाली जो खेती होती है ना, इसमें क्या कर रहे हैं अभी समझाऊंगा। इसको बोलते हैं मिश्रित कृषि। इसमें क्या होता है मिश्रित कृषि में, इसमें फसल का उत्पादन भी किया जाता है और पशुपालन भी साथ में किया जाता है। तो पशुपालन और ये खेती करना, एक तरीके से फसल का उत्पादन करना, ये दोनों किसमें आती हैं, मिश्रित खेती में आती है। देखो ये जानवरों को चरा रहे हैं ना एक तरीके से, तो जानवरों का भी एक तरीके से प्रॉफिट करने के लिए जानवरों को भी साथ में रखना ज़्यादा लेवल पर, बड़े लेवल पर। उसी के साथ में एक दो <laughs> हम तो रखते ही हैं, वो वाला नहीं आता इसमें, बड़े लेवल पर जो रखते हैं ना उनकी बात कर रहे हैं। उसी के साथ ही बड़ी हमारे पास ज़मीन है तो वो आती है मिश्रित खेती के अंतर्गत। बस आप तो ये याद रखें कि मिश्रित जो खेती होती है उसमें फसल और पशुपालन दोनों किया जाता है। और ये यूरोप में जो अपना मतलब पूर्वी जो संयुक्त राज्य अमेरिका है, वहाँ पर अर्जेंटीना में, ऑस्ट्रेलिया में, न्यूजीलैंड में, दक्षिण अफ्रीका में इस तरीके की खेती की जाती है। साथ में मतलब पशुपालन भी किया जाता है। तीसरी खेती आती है रोपण कृषि। रोपण कृषि में चाय, कहवा मतलब कॉफ़ी, काजू, रबड़, केला, कपास, गन्ना, ये जो भी खेती आती है ना, ये रोपण खेती के अंतर्गत आती है। कौन सी खेती के अंतर्गत? रोपण खेती के अंतर्गत आती है। इसमें परिवहन अनिवार्य होता है। जैसे मान लो हमने खेतों में गन्ना उगा दिया, अब गन्ने को लेकर जो है परिवहन तो चाहिए होगा ना, इसमें ट्रक वगैरह चाहिए होंगे या ट्रैक्टर ट्रॉली जो भी है वो चाहिए होंगे ताकि इनको फैक्ट्रियों तक ले जाया जाए। तो इनके लिए परिवहन के साधन चाहिए होते हैं। किसमें? रोपण खेती में। उसी के साथ ही खेतों के आसपास ही इसमें कारखाने वगैरह भी होने चाहिए। अदरवाइज़ मान लो आप राजस्थान में गन्ने का उत्पादन कर रहे हो और फैक्ट्री वगैरह दूसरे राज्य में, तो भाई साहब उनका खर्च ही बहुत ही ज़्यादा हो जाएगा। आपको जो आपके गन्ने वगैरह हैं उनको दूसरे राज्य में ले जाओगे तो बहुत ही ज़्यादा खर्चा हो जाएगा। इसलिए ये खेती वहाँ पर की जाती है ज़्यादातर जहाँ के आसपास कारखाने हो। ठीक है, तो ये वाणिज्यिक खेती के तीन प्रकार थे। कौन सी खेती के? वाणिज्यिक खेती के तीन प्रकार थे। जैसे एक तो था वाणिज्यिक अनाज कृषि, जिसमें बड़े लेवल पर, पहली बात तो वाणिज्यिक खेती क्या होती है, जो पैसे कमाने के लिए की जाती है, ठीक है ना, है ना। और इसमें पशुपालन और जो भी फसल हैं वो हम किस लिए करते हैं, अब बाज़ार के लिए करते हैं, हम अपने लिए नहीं, बाज़ार के लिए। हालांकि थोड़ा बहुत रख लिया उसकी बात नहीं कर रहा, लेकिन ज़्यादातर हमारा जो मेन उद्देश्य होता है वो बाज़ार के लिए होता है। तो जैसे इसमें अनाज उगाना, अगर अनाज वाली खेती हम कर रहे हैं तो ये वाणिज्यिक अनाज कृषि हो जाएगी। अगर हम अनाज के साथ में पशुपालन भी दोनों लेवल पर कर रहे हैं तो ये हो जाएगी मिश्रित कृषि। और अगर हम रोपण वाली जैसे चाय, कॉफ़ी, काजू, रबड़, केला, कपास, ये वाली खेती कर रहे हैं तो ये हो जाती है रोपण कृषि, ठीक है ना। इसमें परिवहन चाहिए होता है, खेतों के किनारे, खेतों के आसपास कारखाने होने चाहिए, है ना। जैसे कुछ फेमस रोपण कृषियाँ हैं, जैसे जो मलेशिया एक देश है वहाँ पर रबड़ की खेती बहुत ही ज़्यादा होती है, ब्राज़ील में कॉफ़ी की बहुत ही ज़्यादा होती है, भारत और श्रीलंका में चाय की जो रोपण कृषि है वो बहुत ही ज़्यादा फेमस है। तो ये थोड़ा बहुत अगर याद रह जाए तो रख लेना, ठीक है। अब हम पढ़ते हैं अगला टॉपिक और उसका नाम है प्रमुख फसलें, यानी कि अब हम एक एक फसल को जानेंगे यहाँ पर, ठीक है।
तो हम प्रमुख जो फसलें हैं उनको जानना शुरू कर देते हैं। जैसे चावल आ गया, ये चावल की फसलें आपको दिख ही रही हैं। तो चावल की जो फसल है ना, देखो उसके लिए क्या होता है कि सबसे ज़्यादा ये चीन में की जाती है। थोड़े बहुत फैक्ट आपको जानने हैं। तो सबसे ज़्यादा जो चावल की फसल है वो चाइना में की जाती है, चीन एक देश है, और फिर उसके बाद में भारत में की जाती है, ठीक है ना, जिसको हम गड़ा भी बोलते हैं, धान की फसल भी बोलते हैं। अब ये एक बात और भी याद रखनी है, ये खरीफ की फसल है और इसके तापमान, इसके लिए तापमान 25 डिग्री यानी कि तापमान अच्छा खासा होना चाहिए और उसके साथ में वर्षा भी फुल होनी चाहिए, तभी जाके ये खेती होगी, ठीक है। कौन की, किसकी, चावल की। उसके बाद में दूसरी फसल आती है हमारी। अब चावल के क्षेत्र भी अगर आपको, वैसे आपसे ये नहीं पूछा जाता, लेकिन फिर भी जान लो, जो चावल की खेती है वो इधर देखो, ये इधर ग्रीन वाला जो इलाका है ना, इधर ही बहुत ही ज़्यादा होती है। वैसे इधर भी होती है लेकिन इधर बहुत ही कम होती है। यहाँ पर ये जो क्षेत्र दिख रहा है, जैसे उत्तर प्रदेश हो गया, बिहार हो गया, झारखंड हो गया, उड़ीसा हो गया, पश्चिम बंगाल हो गया, है ना, इधर आंध्र प्रदेश वगैरह हो गए, छत्तीसगढ़ हो गया, ये जो भी क्षेत्र हैं यहाँ पर चावल की खेती बहुत ही ज़्यादा होती है। अब हम आगे बढ़ते हैं, दूसरी फसल पर आते हैं, वो है गेहूँ। ये रबी की फसल है। चावल तो किसकी थी, खरीफ की, और ये जो गेहूँ है ये रबी की फसल है और इसको उगाने के लिए शीत ऋतु चाहिए, है ना भाई, सर्दी पड़नी चाहिए और पकने के लिए खिली हुई धूप होनी चाहिए। वर्षा की बात करें तो इसमें उतनी बरसात नहीं चाहिए, क्योंकि वैसे तो सर्दी सर्दियों के मौसम में की जाती है, तो बरसात तो कहाँ से आएगी, लेकिन थोड़ी बहुत हो जाती है, कोई दिक्कत नहीं है। तो 50 से 75 सेंटीमीटर अगर वर्षा हो जाती है तो अच्छी बात है। ये कहाँ कहाँ पर की जाती हैं, तो अपने राजस्थान में, हरियाणा में, पंजाब में, इधर उत्तर प्रदेश, हिमाचल प्रदेश, है ना, मध्य प्रदेश, इनमें ये का, काफ़ी ज़्यादा खेती की जाती है गेहूँ की। अब हम आगे फसल की बात करते हैं और वो है मोटे अनाज। मोटे अनाजों में सबसे पहले आता है ज्वार। ये देख लो ज्वार की फसल भाई, ऐसी होती है ज्वार की फसल। तो ज्वार की बात करें, जैसे सबसे पहले नंबर वन पर खाद्य फसल यानी कि खाने में सबसे ज़्यादा यूज की जाने वाली भारत में फसल है चावल। दूसरे नंबर पर है गेहूं, सबसे ज़्यादा खाया जाता है गेहूं, और मतलब दूसरे नंबर पर। और तीसरे नंबर पर आता है ज्वार। कौन सा आता है, ज्वार। तो ये तीसरी मुख्य खाद्य फसल है भारत की और ये खरीफ की फसल है, बरसात के टाइम पर ये होती है। वर्षा पर निर्भर है, यानी कि वर्षा आ जाती है और तो हो जाती है, वैसे कमी वर्षा चाहिए इसके लिए। ये चारे के ये इंपॉर्टेंट फैक्ट हैं, जो ज्वार और मक्का हैं दोनों ये चारे के रूप में भी यूज़ की जाती है। मतलब डायरेक्ट इनको काट के, और जैसे ये हरी फसल दिख रही है इसको डायरेक्ट काट के आप जानवरों को खिला सकते हो। वैसे जानवर तो सभी को खा जाएंगे, लेकिन फिर भी ये इसका यूज़ किया जाता है जानवरों को खिलाने में। और ये महाराष्ट्र, कर्नाटक, मध्य प्रदेश, आंध्र प्रदेश, इन राज्यों में ये बहुत ही ज़्यादा होती है। उसके बाद हम आगे आ जाते हैं बाजरा। ऐसा होता है भाई साहब, जो कुल्फी होती है ना उसी की तरह ये बाजरा होता है। ये बलुआ यानी और जो उथली काली मिट्टी होती है उसमें बहुत ही ज़्यादा किया जाता है और अपने राजस्थान में ये बाजरा बहुत ही ज़्यादा फेमस है। राजस्थान के साथ ही उत्तर प्रदेश, महाराष्ट्र, गुजरात, हरियाणा, इनमें ये बाजरे की फसल की जाती है, ठीक है ना। उसके बाद में आता है हमारा मक्का। मक्का की हम बात कर लेते हैं, जैसा कि हमने बात की थी अभी कि ज्वार और मक्का ये दोनों हमारे लिए और जो जानवर हैं दोनों के लिए फसलें हैं, यानी कि चारे के रूप में भी इनका यूज़ किया जाता है और खाद्यान्न के रूप में भी किया जाता है। तापमान की बात करें तो अच्छा खासा तापमान इनके चाहिए, यानी कि धूप जो है अच्छी खासी पड़नी चाहिए तब जाके ये होगी। पुरानी जलोढ़ मिट्टी में ये फसल की जाती है और ये फसल कर्नाटक, मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश, आंध्र प्रदेश, तेलंगाना में बहुत ही ज़्यादा होती हैं। अब जैसे मान लो राजस्थान वाले भी कहते हैं कि भाई हमारे यहाँ पर भी तो होती हैं, तो बिल्कुल होती हैं, लेकिन ये जो राज्य हैं इनमें बहुत ज़्यादा होती है, हमारे यहाँ पर कम होती है। उसके बाद हम बाकी अब आगे बात करें तो दालें भी आती है। तो जैसे दालों में विश्व का सबसे बड़ा जो दाल उत्पादक देश है और उपभोक्ता हैं वो भारत, यानी कि सबसे ज़्यादा दालों का जो पैदावार है वो भी भारत में होती है और सबसे ज़्यादा जो खाने वाले हैं वो भी दालों को भारत में ही है, ठीक है। शाकाहारी खाने में ये सर्वाधिक प्रोटीन दायक, यानी कि शाकाहारी जो भी अपना भोजन है उसमें सबसे ज़्यादा प्रोटीन अगर किसी से मिलता है तो वो दालों से ही मिलता है। दालों में जैसे तुअर की, उड़द, मूंग, मटर, चना, ये सभी दालें हैं, ये भारत की प्रमुख फसलें हैं दालों की, है ना। नमी की कमी की नमी की कमी आवश्यकता होती है, यानी कि इनमें ज़्यादा बरसात की आवश्यकता नहीं होती। और ये मध्य प्रदेश, राजस्थान, महाराष्ट्र, उत्तर प्रदेश और कर्नाटक, ये जो राज्य हैं इनमें काफ़ी ज़्यादा दालों की फसलें की जाती है। और भी फसलें जैसे ये आ गया गन्ना। गन्ने की फसल की बात करें तो इसके लिए भी तापमान अच्छा खासा ही चाहिए, 21 डिग्री से 27 डिग्री सेल्सियस के बीच में तापमान चाहिए। और जो बरसात है वो भी अच्छी खासी होनी चाहिए, 75 से 100 सेंटीमीटर, यानी कि मतलब अच्छी खासी भी नहीं, नॉर्मल बरसात में काम चल जाएगा। ब्राज़ील में सबसे ज़्यादा गन्ने का उत्पादन होता है, एक देश है ब्राज़ील, और उसके बाद में भारत में सबसे ज़्यादा ये फसल होती है गन्ने की। अब भारत के राज्यों की बात करें तो उत्तर प्रदेश, महाराष्ट्र, कर्नाटक, तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश, है ना, तेलंगाना, बिहार, मध्य प्रदेश, मतलब सॉरी पंजाब, हरियाणा, इन सभी में गन्ने की फसल की जाती है। अब आप सोचोगे यार इतने सारे अलग अलग राज्य हैं कैसे याद होंगे, तो डोंट वरी, आपसे इतना पूछा भी नहीं जाता है, ठीक है ना। लेकिन हमें थोड़ा बहुत जान लेना है जैसा कि आपके किताब में दे रखा है। उसके बाद है तिलहन, यानी कि जो तिलहन का मतलब होगा जिनसे तेल निकलता है। तो भारत चीन के बाद दूसरा सबसे बड़ा तिलहन उत्पादक देश है, यानी कि जिन भी फसलों से तेल निकलता है ना वो सबसे ज़्यादा होती है चाइना में और उसके बाद में भारत में ही होती है। जैसे देश में कुल बोए गए क्षेत्र का ये बारह परसेंट जो क्षेत्र है उसमें हम दाल मतलब तिलहन ही करते हैं, यानी कि जिन फसलों से तेल निकालते हैं वो फसलें हम कितना करते हैं, बारह परसेंट करते हैं। मूंगफली हो गई, नारियल हो गया, तिल हो गई, सरसों हो गई, सोयाबीन हो गई, अरंडी हो गई, अलसी हो गई, सूरजमुखी हो गई, ये सभी फसलें खाएँ की ये ये सभी फसलें हैं तेल उत्पादन, मतलब जिनसे तेल निकलता है ना, ये उनकी फसलें हैं, ठीक है। तो ये भी आप जरूर याद रखें। जैसे हम यहाँ पर पढ़े मूँगफली, भाई साहब है ना, तो करीब की फसल है मूँगफली। तिलहन फसलों का आधा प्रतिशत इसी से उत्पादन होता है। मतलब तिलहन की जैसे हमने कई सारी फसलें पढ़ी थी ना, सोयाबीन, सरसों, सूरजमुखी, अरंडी, अलसी, कई सारी, उनमें देखो वो तो कुछ भी नहीं होती, पचास परसेंट जो है ना वो तो मूंगफली से ही, मूंगफली का ही उत्पादन होता है। यानी कि तिलहन फसलों में सबसे ज़्यादा कौन सी फसल उगाते हैं हम, आ, कौन सी तिल, ये क्या है, ये मूंगफली उगाते हैं, ठीक है। और ये गुजरात, राजस्थान, तमिलनाडु, अपने राजस्थान में भी मूंगफली का उत्पादन काफ़ी ज़्यादा होता है। तो ये हमने मूंगफली जानी। उसके बाद में आ जाते हैं चाय। भाई साहब ये चाय की पत्तियाँ हैं। तो जो चाय है ना ये रोपण खेती के अंतर्गत आती हैं, जैसा कि हमने जाना ही था। और रोपण खेती जो होती है इसको अंग्रेज जब भारत आए ना, भारत में राज करने के लिए, भारत में व्यापार करने के लिए, तो वो लाए थे। तो आपसे पूछे ना भाई चाय की शुरुआत कहाँ से हुई, आप रोज़ पीते ही हो तो कम से कम ये तो याद रख लेना कि भाई ये जो चाय पी रहे हैं ना हम, अगर मान लो कभी बात भी हो तो आप याद रखना कि इसको अंग्रेज लेकर आए थे, उससे पहले हमारे यहाँ पर चाय नहीं थी। ये उष्ण और उपोष्ण जो जलवायु होती हैं, ह्यूमस वाले जो क्षेत्र होते हैं, मतलब जहाँ पर नमी होती है ना, जहाँ की ज़मीन में, जहाँ की ज़मीन थोड़ी सी गीली गीली होती है, वहाँ पर ये खेती की जाती है। असम, पश्चिम बंगाल, तमिलनाडु, केरल, ये जो राज्य हैं इनमें की जाती हैं। आपको सब याद नहीं रखने, आपको चाय और असम ये याद रखना है। सबसे ज़्यादा जो चाय का उत्पादन होता है ये होता है असम में, ठीक है। असम जो होता है, असम जो राज्य हैं वहाँ पर चाय का उत्पादन बहुत ही ज़्यादा किया जाता है। भारत में भी चाय का उत्पादन सबसे ज़्यादा तो नहीं होता, लेकिन चीन के बाद दूसरा सबसे बड़ा उत्पादक क्षेत्र है भारत। यानी कि सबसे ज़्यादा चाय कहाँ पर उत्पादित होती है, चाइना में। और उसके बाद देखो इसे याद रखना, चाय च यानी चाय, च यानी चीन, तो चीन में सबसे ज़्यादा चाय का उत्पादन होता है। और उसके बाद में अपना प्यारा भारत ही है जहाँ पर चाय का उत्पादन होता है। उसके बाद आ जाती है कॉफ़ी। ये जो दाने देख रहे हो ना, ये कॉफ़ी के हैं, है ना। तो भारत में अरेबिका किस्म की कॉफ़ी की जाती है और ये यमन से लाई गई थी। चाय कौन लाए, अंग्रेज लाए। और ये जो कॉफ़ी है ना, ये कहाँ से लाई गई, यमन से। और भारत विश्व विख्यात है कॉफ़ी के लिए। भाई साहब भारत में बहुत ही अच्छी खासी तरीके से ये कॉफ़ी का उत्पादन होता है, भारत को जाना जाता है कॉफ़ी के लिए। इसकी शुरुआत बाबा बुदन की पहाड़ियों से हुई थी। हमारे भारत में पहाड़ियाँ हैं बाबा बुदन की, वहाँ से ये कॉफ़ी का उत्पादन शुरू हुआ था। कर्नाटक, केरल, तमिलनाडु, इनमें ये कॉफ़ी का उत्पादन किया जाता है। उसके बाद हम आगे बढ़ें तो आगे इसमें ये आपके लिए नहीं है, ये टेंथ क्लास के लिए है, ठीक है। तो ये यहाँ तक आपकी प्रमुख फसलें हो गई थी। क्या हो गई थी आपकी प्रमुख फसलें, यहाँ तक अपना हो जाता है। प्रमुख फसलों को पढ़ने के बाद में अब कुछ इंटरेस्टिंग टॉपिक जान लेते हैं। देखो यहाँ पर अब आपका जो टॉपिक है वो आता है कि जो खेती है ना वो अमेरिका में कैसे की जाती है और भारत में कैसे की जाती है। अब यानी कि दो तीन वीडियो दिखाऊंगा और यहीं पर आपका चैप्टर पूरा फिनिश हो जाएगा, ठीक है। तो जैसे जैसे यहाँ पर देखो, जैसे हम बात कर रहे थे अभी वाणिज्यिक खेती की, जिसमें बड़े बड़े खेतों में खेती की जाती है, तो उसका पहला वीडियो है और ये है अमेरिका में। इस तरीके से अमेरिका में खेती होती है। देखो यहाँ पर, ये देखो भाई साहब, इतने बड़े क्षेत्रों में खेती होती है अमेरिका में। और इस तरीके से देखा है क्या कभी, मतलब इस तरीके से खेती होती है अमेरिका में। तो ये देख लो भाई साहब, इस तरीके से इतने बड़े बड़े क्षेत्रों में वहाँ पर खेती की जाती है। अब अपने भारत की बात करते हैं, अपने भारत में कैसे की जाती है। तो ये भारत आ गया। ये भाई साहब देखो, ये आपको दिख गया होगा, ये भारत की में खेती। देखो छोटे छोटे खेत होते हैं अपने यहाँ पर और ऐसे खेती की जाती हैं। ये देखो दादी आ रहे हैं, मतलब आ, क्या बोलते हैं इनको, जो अपने किसान हैं वो आ रहे हैं और भाई साहब ये बीड़ी पीते हुए आ रहे हैं। अपने के अपने जो किसान होते हैं वो ऐसे ही होते हैं। आ, ये देखो मतलब ये ये माहौल बना दिया है इन्होंने। तो इस तरीके से ये खेती होती है अपने भारत में। और भी हम बात करते हैं, जैसे ये देखो, ये आप देखे होंगे ये सब भारत के ही हैं। ये देखो ट्रैक्टर चल रहा है, ये कहाँ का है, ये भारत का ही है। तो भारत में इस तरीके से छोटे छोटे खेत होते हैं और इनमें खेती की जाती है, जिनको बोलते हैं निर्वाह खेती, यानी कि अपने जीवन को चलाने के लिए जो खेती की जाती है। और अभी हमने अमेरिका का देखा था, वो होता है मतलब व्यापार की दृष्टि से या बिजनेस के रूप में वो खेती की जाती है, उनको बोलते हैं वाणिज्यिक खेती। ये देखो भाई साहब, ये देखो, हाँ मज़ा ले रहा है ये, है ना। तो इस तरीके की जो खेती आती है, ये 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 खेती काहे में आती है, निर्वाह खेती में आती है, ठीक है। तो ये आपने वीडियोस वगैरह भी देख लिए, आई थिंक आपको जो पूरा चैप्टर है वो समझ में आ गया होगा। अगर आया है तो लाइक वगैरह कर दीजिए और अपना ऐप इंस्टॉल कर लीजिए, बाकी जो अपना ज्वाइन कर लीजिए WhatsApp Group जो आपके लिए बना रखा है। और अगर कोई भी डाउट हो तो कमेंट करके बता दीजिए। और जो चैप्टर है उनको पढ़ना है तो प्लेलिस्ट चेक करिए, वहाँ पर हमने प्लेलिस्ट बना रखी है, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप अच्छे से पढ़ते रहिए। Thank you so much video को लास्ट तक देखने के लिए।